Good morning class. Today's topic is types of counseling approach. Approach मतलब बढ़ावा देना। इसमें फर्स्ट आपका डायरेक्टिव काउंसलिंग अप्रोच, सेकंड है non directive counselling approach, third है आपका इलेक्टिक काउंसलिंग अप्रोच। डायरेक्टिव मतलब सीधा डायरेक्ट हम क्या कर रहे हैं, काउंसलिंग अप्रोच कर रहे हैं। नॉन डायरेक्ट मतलब हम डायरेक्ट उसको काउंसलिंग अप्रोच नहीं कर रहे हैं। It is also known as prescriptive counselling और counsellor centre approach of counselling. इसको क्या बोलते हैं, प्रिस्क्रिप्टिव काउंसलिंग और counsellor centre approach of counselling. This approach of counselling is advocated by E G Williamson, a professor at University of Minnesota. ये जो अप्रोच, ये काउंसलिंग जो अप्रोच, ये ई जी, ई जी विलियमसन ने दिया था। ये क्या है, एक प्रोफेसर है, वो भी कहाँ के, Minnesota of university. In directive counselling the counsellor plays a leading role and uses a variety of technique to suggest appropriate solution to the counseling problem. Counsellor किसको बोलते हैं, जो काउंसलिंग दे रहा है, और काउंसलिंग जिसको काउंसलिंग की ज़रूरत है। इसमें जो काउंसलर है ना, वो लीडिंग रोल प्ले कर रहा है और ये क्या करता है, वैरायटी ऑफ टेक्निक यूज़ करता है। जो भी काउंसलिंग की, काउंसलिंग की प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए क्या करता है, सजेस्ट करता है। This approach also known as authoritarian और साइकोएनालिटिक अप्रोच। ये अप्रोच को क्या बोलते हैं, ऑटो, ऑथोरिटेरियन और psychoanalytic approach. The counsellor is Active and help individual in making decision and finding solution to their problem. इसमें जो काउंसलर रहता है वो एक्टिव रहता है, ठीक है। ये क्या, और वो जो व्यक्ति है जो डिसीजन मेकिंग, खुद का डिसीजन मेकिंग में उसके हेल्प करते हैं और जो भी उसके जो प्रॉब्लम रहते हैं उसको सॉल्व करने में ये फाइंड आउट करते हैं। जो काउंसलर रहता है वो क्या होता है, इसमें एक्टिव होता है। जो भी इंडिविजुअल का जो भी डिसीजन मेकिंग वो बनाए रह बनाता है उसमें वो क्या करता है, हेल्प करता है और जो भी उसके जो प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करने में ये फाइंड आउट करता है। Next, the counsellor believes in the limited capacity of the patient. जो काउंसलर रहता है वो पेशेंट के कैपेसिटी कितना जितना भी कैपेसिटी उसको लिमिट तक उसको बिलीव कर पाता है। The patient makes the decision but the counsellor does all he can to get the patient make decision keeping with his diagnosis. जो पेशेंट ना जो भी डिसीजन बनाता है, लेकिन जो काउंसलर जो रहता है ना, जो भी पेशेंट डिसीजन बनाता है, जो भी उसका डायग्नोसिस है उसको क्या करता है, वो अपने रखता है, ठीक है। The counsellor tries to direct the patient thinking by informing, explain, explaining, interpreting and advising. जो काउंसलर रहता है वो ना डायरेक्ट क्या पेशेंट, जो भी पेशेंट की थिंकिंग है by inform, informing, explaining, interpreting and advising, उसको क्या करता है वो समझने की कोशिश करता है। The basis assumption, assumption related to directive counselling approach. Assumption मतलब कल्पना। फर्स्ट है आपका a need based approach. First आपका क्या है, अ नीड बेस्ड अप्रोच। इसमें क्या होता है अ नीड बेस्ड अप्रोच में, ये क्या है आपका डायरेक्टिव काउंसलिंग अप्रोच है, is a need based approach. जब पेशेंट प्रॉब्लम में होता है, उसके पास जो प्रॉब्लम है और वो ना अपने प्रॉब्लम को हैंडल नहीं कर पाता अपने से, तब क्या करता है काउंसलर जो है वो उसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हेल्प अ नीड बेस्ड अप्रोच में।
सेकेंड है problem focused rather than patient focused approach. इसमें पेशेंट अपने जो भी प्रॉब्लम है उसको फोकस नहीं कर पाता, उस प्रॉब्लम से वो बाहर नहीं निकल पाता खुद से, तब क्या करता है काउंसलर जो है वो उसको उस प्रॉब्लम से बाहर निकलने में हेल्प करता है। Used for patient incapable of solving their problem. इसमें क्या होता है, it is assume that directive counselling in used in situation. ये काउंसलिंग uh, में क्या होता है, सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे uh, जैसे इंडिविजुअल जो है वो अपना प्रॉब्लम को सॉल्व करने में कैपेबल नहीं होता, तो वो क्या करता है, जो कॉम्पिटेंट पर्सन रहते हैं, जो पहले से प्रॉब्लम को जानते हैं, वो पर्सन को क्या करता है, वो उससे हेल्प माँगता है। तो जो काउंसलर रहता है ना, वो इंटेलेक्चुअल एबिलिटी यूज़ करता है उसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। फोर्थ है take of competent counsellor, sorry task of a competent counsellor. जो भी काउंसलिंग के जो काउंसलिंग के जो भी प्रॉब्लम है, ये जो काउंसलर है वो डायरेक्ट टास्क उसको बना के रखता है। ये क्या करता है, जो भी इंडिविजुअल के जो भी प्रॉब्लम्स है, पेशेंट के जो भी प्रॉब्लम है, उसको बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन के साथ क्या करता है, सॉल्व करता है। फिफ्थ है making the best possible use of counselling, intellectual ability and resource. इसमें जो आ, ये क्या है, आपका डायरेक्ट काउंसलिंग अप्रोच है इन काउंसलर सेंटर। इसमें जो भी काउंसलर जो भी बेस्ट पॉसिबल यूज़ करता है, बनाता है, जैसे कि जैसे कि काउंसलिंग जो काउंसलिंग है उसकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटी, स्ट्रेंथ और रिसोर्स वो क्या करता है, यूज़ करता है बेस्ट कि ताकि उसके जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सके। नेक्स्ट है आपका step of the directive counselling approach. E G Williamson has given the following six, uh, six step in providing directive counselling. जो ई जी विलियमसन है वो सिक्स स्टेप दिए थे।
डायरेक्टिंग काउंसलिंग अप्रोच के लिए। इसमें फर्स्ट आपका आता है information gathering and analysis, second है सिंथेसिस, थर्ड है डायग्नोसिस, फोर्थ है प्रोग्नोसिस, फिफ्थ है काउंसलिंग और सिक्स्थ है फॉलोअप। फर्स्ट में जो इंफॉर्मेशन क्या करते हैं हम, गैदरिंग, जो भी इंफॉर्मेशन है वो साथ मिलके क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन डिटेल जो रहता है उसको, जो भी डिटेल है उसको हम क्या करते हैं, फोकस करते हैं। ठीक है, जो भी करंट में जो भी प्रॉब्लम है उसको क्या करते हैं हम, जो भी डाटा है, जो भी डिटेल इंफॉर्मेशन है उसको हम क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। फिर क्या करते हैं, उस करंट जो प्रॉब्लम है उस पर फोकस करते हैं और फिर हेल्प करते हैं। इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन क्या क्या कलेक्ट कर सकते हैं, डिफरेंट टूल्स होते हैं, जैसे इंटरव्यू के द्वारा, क्वेश्चनिंग के द्वारा, observation, observation, case history, psychological test etcetera. Understand class? Information कैसे हम कलेक्ट करेंगे, कैसे करते हैं, इंटरव्यू के द्वारा, क्वेश्चनिंग के द्वारा, ऑब्जर्वेशन करते हैं उसके द्वारा, केस हिस्ट्री, उसका केस हिस्ट्री देखेंगे और साइकोलॉजिकल टेस्ट। नेक्स्ट है सिंथेसिस। सिंथेसिस इस क्या होता है, ये प्रोसेस है summarization and organizing data from the analysis to counselling. जो भी उसका असिस्ट है, माल एडजस्टमेंट है, एडजस्टमेंट है, कलेक्टिंग डाटा है, उसके मैनर, ये सब क्या करते हैं हम कलेक्ट करते हैं। Then है डायग्नोसिस। डायग्नोसिस में क्या करते हैं हम, जो भी एक्चुअल प्रॉब्लम है उसको क्या करते हैं हम आइडेंटिफाई करते हैं, डिफाइन करते हैं और जो भी फोकस, जो भी ओपन रहता है उस पर हम फोकस करते हैं। फोर्थ है प्रोग्नोसिस। ये जो है वो डायग्नोसिस स्टेप का पार्ट नहीं है। जो भी प्रॉब्लम है उसको हम आइडेंटिफाई करते हैं और जो काउंसलर रहता है वो डिटरमाइन करता है।
कि वो बेस्ट क्या करे, पॉसिबल लेवल जो भी प्रॉब्लम है उसमें हेल्प कर सकें, उसको मैनेज कर सकें। काउंसलिंग, काउंसलिंग ये क्या है, it is the most important step होता है ये प्रोसीजर का, ठीक है। इसमें काउंसलर क्या करता है, काउंसलिंग से क्वेश्चन करता है और जो भी प्रेजेंट में प्रॉब्लम है उसको क्या करता है, वो मैनेज करता है और उसको सॉल्व करता है। Follow up in this stage जो वो effectiveness, effectiveness of the counselling process is evaluate. जो भी काउंसलिंग प्रोसेस रहता है उसको हम इवालुएट करते हैं। नेक्स्ट है advantage of directive counselling approach. This approach save time. इसमें क्या होता है, टाइम बचता है। It emphasize the problem and not the individual. The counsellor can see the patient more objectively than the patient himself. ये प्रॉब्लम पर ज़्यादा फोकस करता है। जो है डायरेक्टिव काउंसलिंग अप्रोच है, ये प्रॉब्लम पर वो क्या करता है, ज़्यादा फोकस करता है, ना कि पेशेंट पर। The counsellor can see the patient more objective than the patient himself. ये पेशेंट के गोल को देखता है, उस पर कैसे ट्रीटमेंट करना है और वो क्या करता है, उस पर फोकस करता है। It lay more emphasis on the intellectual rather than the emotional aspect of an individual personality. The method used in directive counseling are direct, persuasive and explanatory. इसका एडवांटेज ये भी है कि जो भी इंटेलेक्चुअल, जो भी इंटेलेक्चुअल का मतलब ये होता है कि ये प्रैक्टिकल चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करते हैं। जो भी प्रैक्टिकल चीज़ है उस पर वो ज़्यादा फोकस रहता है, इमोशनल चीज़ों पर नहीं। डायरेक्ट काउंसलिंग के टाइम में जो भी मेथड यूज़ होता है वो डायरेक्ट पेशेंट के प्रॉब्लम पर फोकस करता है। इसमें क्या होता है, जो भी पेशेंट का प्रॉब्लम है उसमें डायरेक्ट फोकस करता है।
नेक्स्ट है limitation of the directive counselling approach. Limitation का मतलब होता है कहाँ तक लिमिट है, कहाँ तक डायरेक्ट काउंसलिंग दे सकते हैं। The patient does not gain any liability for self analysis और solve new problem of adjustment by counselling. इसमें जो पेशेंट होता है उसका किसी भी प्रकार का फ़ायदा नहीं होता। पहले काउंसलिंग में जो भी प्रॉब्लम है सॉल्व करने में, प्रॉब्लम को एडजस्ट करने में काउंसलर हेल्प करता है। इसमें जो पेशेंट होता है ना उसका किसी भी प्रकार का फ़ायदा नहीं होता है। पहले काउंसलिंग में जो पहले काउंसलिंग में उसको किसी प्रकार का फ़ायदा नहीं होता। जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने में, प्रॉब्लम को एडजस्ट करने में ये उस पर फोकस करता है। It makes the counselling over department on the counsellor. जो काउंसलिंग रहता है जिसको ज़रूरत है काउंसलिंग की, उसको काउंसलिंग कहते हैं, और जो काउंसलिंग करता है उसको काउंसलर कहते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा ओवर डिपेंड, जब पेशेंट बहुत ज़्यादा ओवर डिपेंडेंट हो जाता है काउंसलर के ऊपर, इसमें क्या हो जाता है, जो काउंसलिंग है वो ओवर डिपेंडेंट हो जाता है काउंसलर के ऊपर। Problem regarding emotional maladjustment may be better solve by non directive counselling. ये भी एक प्रकार का लिमिटेशन होता है। ये ज़्यादा अच्छे से सॉल्व हो जाता है जब हम नॉन डायरेक्टिव काउंसलिंग करते तब। Sometimes the counselling lack information regarding the counselling leads wrong counselling. कभी-कभी होता है कि जो काउंसलर के पास कोई इन्फॉर्मेशन की कमी हो जाती है तो काउंसलिंग को प्रॉब्लम हो जाता है। अगर जो काउंस जो काउंसलर रहता है उसके पास इंफॉर्मेशन की कमी हो जाती है तो काउंसलिंग को प्रॉब्लम हो जाता है। It does not guarantee that the counselling will able to solve the same problem on his own in future. इसमें काउंसलिंग खुद से ओवर डिपेंड होने के कारण कभी-कभी खुद की प्रॉब्लम सॉल्व करने में क्या हो जाता है, असमर्थ हो जाता है। कभी कभी होता है ना काउंसलिंग के ऊपर ओवर मतलब डिपेंड हो जाता है वो, तो वो ना प्रॉब्लम को, खुद के प्रॉब्लम को वो क्या करता है, सॉल्व नहीं कर पाता। नेक्स्ट है आपका non directive counselling approach. The chief exponent of this counselling approach Carl R Roger. ये जो अप्रोच किसने दिया था? Carl R Roger. It is also known as the permissive counselling approach. इसको और क्या बोलते हैं? Permissive counselling approach, where the counsellor role is passive and counselling role is active. इसमें क्या होता है, जो काउंसलर का रोल, काउंसलर का जो रोल है वो पैसिव होता है और काउंसलिंग का रोल जो रहता है वो एक्टिव होता है। इसमें काउंसलर का रोल जो रहता है पैसिव होता है, ठीक है। इसमें काउंसलिंग का रोल को माना जाता है। It is counselling centred और पेशेंट सेंटर्ड ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। इसमें क्या है, काउंसलर का डिसीजन इतना मायने नहीं रखता, इसमें काउंसलिंग, काउंसलिंग जो है उसका डिसीजन मायने रहता है। पेशेंट के ऊपर ही फोकस कर रहे हैं, उसी का जो वो फाइनल डिसीजन होता है। The counselling, counselling makes the final decision as individual are through to have full right to make final decision for the self and solve their problem. इसमें जो काउंसलिंग है वो अपना फाइनल डिसीजन बनाता है, उसको राइट होता है, फुल राइट होता है फाइनल डिसीजन बनाने के लिए, खुद के, खुद का फाइनल डिसीजन बनाने के लिए उसका राइट होता है और उसके जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करने के लिए। The counsellor has to accept the counselling capacity to make adjustment and adapt. जो भी काउंसलिंग की कैपेसिटी है वो एडजस्टमेंट और अडेप्ट बनाने में सहायता करते हैं, उससे काउंसलर क्या करता है, उसको एक्सेप्ट करता है।
The principle of acceptance and tolerance are extremely important in this approach. The basic uh, assumption assumption related to non-directive counseling approach are इसमें जो प्रिंसिपल है एक्सेप्टेशन इसका जो सिद्धांत है वो एक्सेप्टेशन रहता है and tolerance are extremely important in this approach. ये अप्रोच में क्या है एक्सेप्टेंस एंड टॉलरेंस वो इम्पोर्टेंट है। The basic assumption related to non directive counselling approach are क्या क्या है? Patient is given important than the counselling direction and investigation. जो पेशेंट क्या करता है, जो भी काउंसलिंग डायरेक्शन है और इन्वेस्टिगेशन है उसको वो क्या देता है, इम्पोर्टेंस देता है। Emotional aspect are more significant than intellectual aspect. जो इमोशनल रहता है, इमोशन रहता है वो क्या होता है, मोर सिग्निफिकेंट होता है than intellectual accept intellectual aspect. Creation of an atmosphere where patient can work out their understanding is more important than cultivating self-understanding in the patient. अगर हम पेशेंट के लिए ऐसा एटमॉस्फेयर बनाने में जिसमें वे खुद अपने आप अपने प्रॉब्लम से उभर जाए कि ठीक हो कि वे ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा एज़ कंपेयर तो उसको उसके हाल में खुद छोड़ दिया जाना चाहिए। हमको पेशेंट के लिए एक ऐसा एटमॉस्फेयर बनाना चाहिए जिसमें वो खुद के प्रॉब्लम से क्या हो जाए, उभर जाए, ठीक हो जाए, तो वे ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा ना एज़ कंपेयर उसके हाल में ही हम खुद छोड़ दें। Counselling lead to voluntary choice of goal and conscious selection of courses of action. जब हम किसी किसी को काउंसलिंग देते हैं तो वे जो हमारा पेशेंट आता है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वे वो चाहता क्या है। हम उसकी चॉइस के हिसाब से काउंसलिंग दे रहे हैं और उसको पूरा हक रहता है कि वे अपना ट्रीटमेंट और केयर जो भी है टेक्निक है वो खुद सेलेक्ट करें। पेशेंट को खुद क्या रहता है उसका चॉइस के हिसाब से हम क्या करना है, हमको काउंसलिंग देते हैं, ठीक है। उसको क्या रहता है, पूरा हक रहता है अपना ट्रीटमेंट और केयर कौन से टेक्निक से करना है वो खुद सेलेक्ट करता है।
Non directive counselling approach का step, steps of the non directive counselling approach. ये जो है अप्रोच स्टेप, ये कार्ल आर रोजर्स ने five step non directive counselling में दिया था। फर्स्ट है आपका defining the problem solution, second है counselling given freedom to express his feeling, third है आइडेंटिफाई काउंसलिंग फीलिंग, फोर्थ है डेवलपिंग काउंसलिंग इनसाइट, फिफ्थ है टर्मिनेशन ऑफ काउंसलिंग। क्या करता है फर्स्ट आपका defining the problem solving, this is the first stage. ये क्या है आपका फर्स्ट स्टेज होता है काउंसलिंग। जब काउंसलिंग, काउंसलिंग और काउंसलर क्या करते हैं, जो भी एक्चुअल प्रॉब्लम है उसको आइडेंटिफाई करते हैं, डिफाइन करते हैं और कलेक्ट करते हैं। जो भी एक्चुअल प्रॉब्लम है उसको क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं और डिफाइन करते हैं। Counselling given freedom to express his feeling. जो काउंसलिंग रहता है वो क्या करता है, अब फ्रीडम टू एक्सप्रेस, अपने आप को फ्री करता है, एक्सप्रेस करता है। हिज जो भी फीलिंग है उसमें वो अपने आप को क्या करता है, फ्री करता है। तो जो काउंसलर है वो क्या करता है, जो भी उसके, अ, प्रॉब्लम के स्टेज होते हैं सॉल्व करने, उसको मैनेज करने में हेल्प करता है। आइडेंटिफाई काउंसलिंग, काउंसलिंग फीलिंग, जो भी काउंसलिंग की फीलिंग है उसको आइडेंटिफाई करते हैं। डेवलपिंग काउंसलिंग इनसाइट, जो काउंसलर क्या करता है, काउंसलिंग जो भी इनसाइट, जो भी प्रॉब्लम रहते हैं उसको क्या करता है, हेल्प करने में। के पास रिसोर्स रहते हैं, अवेलेबल रहते हैं, वो प्रॉब्लम को मैनेज करने में उसका यूज़ करता है। नेक्स्ट है टर्मिनेशन ऑफ काउंसलिंग। ये क्या है आपका फाइनल, फाइनल स्टेज होता है। इसमें जो काउंसलर रहता है और काउंसलिंग वो एग्री होता है, उनके जो रिलेशनशिप है और उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उसको वो दोनों जन मिल के क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। Advantage of non directive counselling approach, it is slow but sure process to make an individual.
Capable of making adjustment. इसमें क्या होता है, नॉन डायरेक्टिव काउंसलिंग वो है जिस जो क्या ये क्या है, एक स्लो प्रोसेस होता है, ठीक है। ये श्योर, ये श्योर रहता है, प्रोसेस है जिसमें इंडिविजुअल क्या होता है, सक्षम होता है एडजस्टमेंट करने में, खुद को कैपेबल बनाने में। No test are used so one avoid all that is laborious and difficult. Non directive process जो भी इमोशनल चीज़ों होती है उसको रोकता है और दूसरों की मदद करता है अच्छे थॉट लाने में, कॉन्शियस लेवल जिसमें टेंशन कम हो। Limitation of non directive counselling approach, it is slow and time consuming process. ये क्या है, स्लो है और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। One can not rely upon one's resource, judgment and wisdom as the patient is immature is making the decision himself. जो पेशेंट जो रहता है वो इमेच्योर रहता है, जो भी डिसीजन है उसको बनाने में वो क्या होता है, खुद के डिसीजन बनाने में इमेच्योर होता है। It depends too much on the ability and initiative of the patient. ये क्या के ऊपर डिपेंड करता है, पेशेंट की एबिलिटी और इनिशिएटिव पर। Sometimes difficulty to control pace of the interview discussion. Sometimes ये क्या करता है, कंट्रोल करता है जो भी, अ, डिफ़िकल्टी होती है और डिस्कशन करने में ये क्या होता है, डिफ़िकल्ट होता है। This approach is individual centric, is it may not possible for counsellor to attend every patient equally well. इस अप्रोच में इंडिविजुअल जो सेंट्रिक है, इसमें ना काउंसलर जो है वो सभी पेशेंट को वो क्या करता है, अटेंड नहीं कर पाता। It require high degree of motivation in the patient. इसमें पेशेंट को हाई डिग्री मोटिवेशन रिक्वायर होता है। This approach is based on the fact that all individual are different from one another. ये अप्रोच में इलेक्टिव काउंसलिंग अप्रोच, ये क्या है, ये अप्रोच के हिसाब से सारे लोग जो हैं वो एक दूसरे से अलग होते हैं। The techniques are elective in nature because they have been derived from all sorts of counselling. इस अप्रोच में जितने भी टेक्निक होते हैं काउंसलिंग के, वे सारे इलेक्टिव होते हैं।
इलेक्टिव का मतलब होता है कि वे सारे जो टेक्निक है वो क्या होते हैं, सेलेक्टेड रहते हैं। This approach is based on selecting the best and leaving out what the least required. ये इस अप्रोच के हिसाब से जो बेस्ट रहता है उसको हम क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं। मतलब कि जो बेस्ट टेक्निक सोर्स होता है और जो ज़्यादा नीडेड रहता है, जो ज़्यादा नीडेड नहीं रहता, ज़्यादा जिसकी ज़रूरत नहीं होती, उसको हम क्या करते हैं, उसको छोड़ देते हैं। The basis assumption related to elective elective counselling approach. There is objectively, ये क्या है, objectivity and coordination between counsellor and the patient during the counselling experience. ये क्या होता है, ऑब्जेक्टिवली होता है, कोऑर्डिनेशन काउंसलर और पेशेंट के बीच में क्या होता है, कोऑर्डिनेट रहता है ड्यूरिंग काउंसलिंग एक्सपीरियंस के अनुसार। द पेशेंट इज़ एक्टिव, जो पेशेंट रहता है वो एक्टिव रहता है, and the counsellor remain passive in the beginning. और जो काउंसलर रहता है वो क्या रहता है, passive, remain passive in the beginning. The principle of low expenditure in adopt. The counsellor make use of all the tool and method in his armour. जो काउंसलर होता है वो ऑल टूल और मेथड क्या करता है, बनाता है और यूज़ करता है। The counsellor enjoy the freedom to resort to directive and non directive counselling method. जो काउंसलर रहता है वो डायरेक्टिव और नॉन डायरेक्टिव मेथड क्या करता है, यूज़ करता है। The counselling relationship is build during the counselling interview. जब काउंसलिंग इंटरव्यू होता है उस दौरान उस दौरान जो काउंसलिंग जो रिलेशनशिप है वो बनता है। This help the patient can reassurance and confident. ये क्या करता है, पेशेंट को उसका जो रिसरेंस रहता है, उसका जो कॉन्फिडेंट है उसमें ये क्या करता है, हेल्प करता है। Understood class?